Hello and welcome to the Polity Weekly Current Affairs session on Competition Community's YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम 24 मार्च से लेकर 30 मार्च के बीच में पॉलिटी के सेक्शन में जो भी करंट की इंपॉर्टेंट घटनाएँ हुई उसको थोड़ा स्टैटिक पार्ट से रिलेट करके पढ़ेंगे। मेरी आवाज़ थोड़ी ख़राब है तो बेयर विथ it, ठीक है। हो सकता है कुछ थोड़े बहुत वर्ड्स उस वजह से समझ में नहीं आए, ठीक। तो then to I will try कि मैं आपको चीज़ें अच्छे से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ। देखिए, पिछले इस हफ्ते में पॉलिटी के सेक्शन में बहुत कुछ आपको ऐसा करंट में देखने को तो नहीं मिलेगा, पर हाँ, आप सभी जानते हैं कि संसद का अभी बजट सत्र चल रहा है, तो उसमें कई सारे विधेयक प्रस्तुत किए जा रहे हैं। तो उन विधेयकों से संबंधित कुछ बातें हैं जो आपको इसमें पढ़नी है। मतलब कौन-कौन से ऐसे विधेयक प्रस्तुत किए गए जो आपसे रिलेटेड है, उन पर भी हम नज़र डालेंगे। और एक तो ऐसे मिसलिनियस न्यूज़ है जो पॉलिटी से रिलेटेड है। तो चलिए सबसे पहले नज़र डालते हैं इंपॉर्टेंट न्यूज़ पर जो इस वीक की हाईलाइटेड रही। Let's have a news at a glance. सबसे पहले पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया, वर्चुअल तरीके से आयोजित किया गया। बिम्स्टेक की समिट आयोजित की गई, उस पर नजर डालेंगे। दूसरा, राजधानी दिल्ली के तीनों दक्षिण, उत्तर और पूर्व दिल्ली नगर निगमों का विलय किया गया। तो लोकसभा में बिल कल ही पारित हो चुका है, ठीक, जिसमें जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, जो नगर निगम है दिल्ली का, उसको मर्ज किया गया है। उसके तीन हिस्से थे, उसको मर्ज करके एक करने का प्रस्ताव पारित हुआ है, ठीक। ये जो सेकंड, थर्ड और फोर्थ तीनों ही न्यूज़ है वो वर्तमान चल रहे संसद के सत्र से संबंधित है। और सेकंड है, अब मतलब थर्ड न्यूज़ है, अब हिंदुओं सहित किसी भी धार्मिक या भाषाई समुदाय को अल्पसंख्यक का दर्जा। तो भाई इसमें ऐसा है कि आ, केंद्र सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय को सूचित किया है कि जो माइनॉरिटी की डेफिनेशन है, जिसमें मौजूदा छह समुदाय आते हैं, उसमें अब हिंदुओं को भी राज्य स्तर पर अल्पसंख्यक घोषित किया जा सकता है। और उसके अलावा दूसरे राज्यों, दूसरे जो स्टेट्स हैं वहाँ पर जो दूसरे समुदाय हैं उनको भी अल्पसंख्यक घोषित किया जाता है, क्या किया जा सकता है। तो कुल मिलाकर के माइनॉरिटी की डेफिनेशन में और भी कुछ शामिल करने से रिलेटेड ये न्यूज़ है, ठीक है। उसके अलावा नेक्स्ट न्यूज़ है, त्रिपुरा के डारलोंग समुदाय को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने के लिए विधेयक। तो संसद में एक और विधेयक आया है शेड्यूल्ड ट्राइब्स रिलेटेड, जिसमें त्रिपुरा की एक ट्राइब है जिसका नाम है डारलोंग, उसे इंक्लूड करने के लिए ये बिल पारित हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन यानी कि आईएलओ के नए महानिदेशक नियुक्त हुए, इनके बारे में भी हम देखेंगे, Gilbert F Houngbo. Fine. And the last news which you need to cover this week is Delhi में शुरू हुआ भारत भाग्य विधाता रेड फोर्ट फेस्टिवल, जो कि आज़ादी के अमृत महोत्सव से रिलेटेड है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, एक एक करके अब हमको कवर करते हैं। Let's first have a look on the fifth BIMSTEC summit. ठीक, तो भाई ऐसा है द न्यूज़ की न्यूज़ क्या है उसका हम देख लेते हैं, फिर थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड स्टैटिक पार्ट देखेंगे। पांचवी बिम्स्टेक समिट 30 मार्च 2022 को कोलंबो में वर्चुअल तरीके से आयोजित की गई। वर्चुअल तरीके से नहीं, कोई गया नहीं था, वर्चुअल समिट है, आप यहाँ पे तस्वीर दे सकते हैं। ठीक है, सारे जो राष्ट्र प्रमुख हैं उन्होंने वर्चुअल कॉन्फ्रेंसेस के जरिए इस समिट में हिस्सा लिया। ठीक, कोलंबो, लेकिन यहाँ पे सेंटर था, कोलंबो से ही संचालित की गई थी। Fine, Sri Lanka, Colombo. Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation is the full, full form of BIMSTEC. ठीक है, ये जो समिट हुई है किसकी हुई है? बिम्स्टेक की, बिम्स्टेक। और यहाँ पे मैंने जो सेकंड पॉइंट लिखा है वो इसका फुल फॉर्म है, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. ठीक है, इसकी समिट हुई है, कौन से नंबर की हुई है? फिफ्थ हुई है। कब हुई? 30 मार्च 2022 को। कहाँ हुई? कोलंबो में। कैसे हुई? वर्चुअल तरीके से हुई, मतलब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई। ठीक, इसमें इस पर्टिकुलर बिम्स्टेक नाम के ग्रुप में अगर आप देखेंगे तो कुल मिलाकर के 7 सदस्य शामिल हैं, बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड। और वर्तमान में इस बिम्स्टेक का जो अध्यक्षता कर रहा है वो है श्रीलंका। ठीक, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने इस समिट में इस समिट के सदस्यों को संबोधित किया। इंडिया की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया? पीएम मोदी ने। फाइन। इस पर्टिकुलर जो इस बार की फिफ्थ समिट थी उसका जो सब्जेक्ट मैटर था, उसकी जो विषय वस्तु थी वो ये थी, towards a resilient region, English वाले लिख लें, towards a resilient region, prosperous economies and healthy people. ठीक है, towards a resilient region, R E G I O N, reason नहीं, region, prosperous economies, healthy people. This was the theme for this fifth summit. ठीक है, बिम्स्टेक चार्टर पर हस्ताक्षर किए गए, जो कि सबसे प्रमुख बात हुई इस समिट में। और इस चार्टर का जो मुख्य उद्देश्य था वो ये था, उन सदस्य देशों के संगठनों को आकार देना है जो बंगाल की खाड़ी के किनारे स्थित हैं तथा उस पर निर्भर हैं। तो कुल मिलाकर के highlight for this meeting was कि इसकी थीम ये थी। दूसरा, सभी सात सदस्य देशों ने एक चार्टर पर हस्ताक्षर किया जिसका नाम था बिम्स्टेक चार्टर, जिसका खास उद्देश्य ये जितने भी बे ऑफ बंगाल के इर्द गिर्द के देश हैं उनको एक डेवलपमेंट की तरफ ले जाना है। इसमें बहुत सारे सेक्टर पर फोकस किया गया है बिम्स्टेक चार्टर पर, जिसमें इकोनॉमी है, जिसमें एग्रीकल्चर के सारे इकोनॉमी के बाकी दूसरे पहलू हैं, इंडस्ट्रीज है, एग्रीकल्चर है, ट्रेड है, ठीक है। उसके अलावा बाकी के दूसरे पहलू जिसके लिए बिम्स्टेक साथ में आई थी, चाहे वो सोशल कॉजेज़ हो, चाहे वो एनवायरमेंटल कॉजेज़ हो, उन सभी की बातें इस बिम्स्टेक चार्टर में रखी गई हैं। और ये जितने सदस्य देश हैं इनमें इन पहलुओं पर डेवलपमेंट की बात इसमें की गई है और सभी ने इस पर हस्ताक्षर किया। तो ये जो फिफ्थ समिट थी इसका मेन थीम ये थी और जो मेन काम हुआ उसमें वो ये, ठीक है। तो फिफ्थ समिट के बारे में, करंट के बारे में आप इतना जानें कि पांचवें नंबर की समिट थी, कहाँ हुई, कोलंबो में, अध्यक्षता किसने किया, श्रीलंका ने किया, भारत से नरेंद्र मोदी जी ने संबोधित किया था, ठीक है। और आपको इसका सब्जेक्ट मैटर जानना है, क्या हुआ, बिम्स्टेक चार्टर पर साइन हुआ, ठीक। ये तो बात हुई करंट की। अब बिम्स्टेक की बेसिक अगर आप देखें तो मैंने जो दो पॉइंट लिखे हैं कि बिम्स्टेक का फुल फॉर्म क्या है वो ध्यान में रखें। दूसरा, इसमें कितने मेंबर कंट्रीज हैं, तो सात हैं, वो कौन से सात कंट्रीज हैं वो देखें। दरअसल अगर आप इन सात कंट्रीज पर गौर करेंगे और नाम पर गौर करेंगे तो एक वर्ड जो आपको समझ में आ रहा है वो है बे ऑफ बंगाल। दरअसल ये सातों देश बंगाल की खाड़ी जो है ना, यहाँ पे बंगाल की खाड़ी को घेरे हुए देश हैं। तो ये सातों देश या तो साउथ एशियन कंट्रीज हैं या तो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं, ठीक है। यानी भारत के पूर्वी तट पे जो बंगाल की खाड़ी है, तो भारत, फिर यहीं पर श्रीलंका, फिर यहाँ पर आपका म्यांमार, थाईलैंड, यहाँ पर भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, ठीक है। ये सारे भारत के इर्द गिर्द, बे ऑफ बंगाल के इर्द गिर्द जो देश है उनका ये संगठन है। तो it is actually a geopolitical group, geography के आधार पर एक इंटरनेशनल ग्रुप बनाया गया जिसका नाम है बिम्स्टेक, ठीक है। और ये जो सातों देश हैं जो बंगाल की खाड़ी के इर्द गिर्द हैं, ये मल्टीपल सेक्टर्स में एक साथ कई समझौते करते हैं ताकि सातों देशों का और उनके इर्द गिर्द जो छोटे-छोटे इन पर निर्भर देश हैं उनका विकास हो सके, ठीक है। ये सातों देश अपना भी और बंगाल की खाड़ी के भी जो छोटे-छोटे आइलैंड्स या देश हैं उनका भी विकास करने के लिए अलग-अलग समझौते करते हैं और वो हर हर फील्ड में होते हैं, चाहे वो राजनीति हो, व्यापार हो, पर्यावरण हो, समाज हो, सभी क्षेत्रों में समझौते होते हैं। Overall development of this area ये उद्देश्य, ये जियोपॉलिटिकल ग्रुप है। और ध्यान रखिएगा ये जियोपॉलिटिकल ग्रुप जो बिम्स्टेक है ये 1997 में बना था, 1997। और जैसे कि मैंने बताया दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्वी एशिया के जो ये सात देश हैं वो इसके मेंबर्स हैं। इसमें ऐसा है कि जैसे अभी मैंने बोला ना कि श्रीलंका ने अध्यक्षता किया, एक्चुअली इसमें ना अल्फाबेटिकल ऑर्डर में अध्यक्षता जो है वो रोटेट होती रहती है। जैसे श्रीलंका जो है सन 2018 से बिम्स्टेक का अध्यक्ष बना हुआ है, तो कोई भी कार्य इस दौरान होगा तो संचालित श्रीलंका ही करेगा। तो अल्फाबेटिकली अभी एस तक पहुंचा है, श्रीलंका जो है वो इसका अध्यक्ष है, तो अल्फाबेटिकली इसकी अध्यक्षता रोटेट होती है। वैसे अगर आप इसका देखेंगे कि एक स्थायी सचिवालय या परमानेंट सेक्रेटरिएट कहाँ है बिम्स्टेक का, तो वो ढाका बांग्लादेश में है। ठीक है, देखो 1997 में बना, ये सात देश हैं। ढाका बांग्लादेश में इसका परमानेंट सेक्रेटरिएट या फिर स्थायी सचिवालय है, पर इस समूह की जो अध्यक्षता है वो अल्फाबेटिकल ऑर्डर्स में चेंज होते रहती है, जिस हिसाब से सन 2018 से वर्तमान में श्रीलंका इसका अध्यक्ष है। ठीक है, इसके अलावा इसके कोई ना कोई सेक्रेटरी जनरल भी नियुक्त होते हैं। ठीक है, कोई ना कोई इसका सचिव भी होता है। वर्तमान में अगर आप बिम्स्टेक के सचिव के ऊपर नजर डालें कि कौन इनके सचिव है, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो व्यक्ति बीच में बैठे हुए हैं, पहनावे से आपको समझ में आ रहा होगा कि भूटान के हैं, वो वर्तमान में बिम्स्टेक के सचिव हैं। बिम्स्टेक का अध्यक्ष श्रीलंका है जिसने संचालित किया। ठीक है, राजपक्षे जो हैं वो वहाँ के अभी हेड हैं, और जो सचिव हैं बिम्स्टेक के वो वर्तमान वर्तमान में भूटान के टेंजिन लेकफिल है। आप इनका नाम नोट डाउन कर सकते हैं, टेंजिन लेकफिल। ठीक है, यहाँ पे मैंने लिखा है, देखिए टेंजिन लेकफिल, ये भूटान के हैं जो वर्तमान में सचिव हैं इस बिम्स्टेक के। तो बिम्स्टेक के बैकग्राउंड में आपने ईयर देखा, सदस्य देश देखे, कौन से रीजन में ये देखा, ठीक, उसके अलावा अध्यक्षता और सचिव के बारे में देखा। ढाका परमानेंट सेक्रेटरीट है, वर्तमान सचिव ये हैं जो कि भूटान के हैं, वर्तमान में अध्यक्षता श्रीलंका के पास है। ठीक है, फिफ्थ सम्मेलन था। ये सारी बातें डायनेमिक और स्टैटिक दोनों में आपको याद रखना है, यानी करंट और उसका बेसिक दोनों में याद रखना है। ठीक, so that is it about the fifth BIMSTEC summit, all you need to know. Let us now quickly move on to the next news.
अब यहाँ पर कुछ बातें जो वर्तमान में लोकसभा का सत्र चल रहा है उससे। हाल ही में राजधानी दिल्ली के जो तीनों नगर निगम हैं उसे मर्ज करने का बिल लोकसभा में पारित किया गया। ठीक, उससे रिलेटेड कुछ बातें हैं, पहले पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको चीज़ें एक्स्ट्रा में बताती हूँ। तो भाई ऐसा है कि लोकसभा में नगर निगम संशोधन विधेयक 2012, ठीक है, यानी कि नगर निगम को मर्ज करने के लिए एक बिल आया 2022 में। ठीक, दरअसल ऐसा है कि सन 2012 में गवर्नमेंट ने एमसीडी जो है, municipal corporation of Delhi, MCD मतलब municipal corporation of Delhi, MCD को ना तीन हिस्सों में बांट दिया था, 2012 में बांट दिया था। वो तीन हिस्से थे नॉर्थ, साउथ और ईस्टर्न दिल्ली, उत्तर, दक्षिण और पूर्वी दिल्ली, ऐसे तीन नगर निगम बन गए थे। एमसीडी के तीन हिस्से हो गए थे, north, south and eastern Delhi. और इसमें जैसे कि दिया हुआ है कि नॉर्थ और साउथ में 104 वार्ड थे और जो ईस्टर्न दिल्ली थे उसमें चौंसठ वार्ड थे। तो ये अभी सिस्टम था सन 2012 से, ठीक है। तीनों भागों में विभाजित एमसीडी को कई समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था, क्योंकि तीन हिस्सों में डिवाइड हो गई थी ना एमसीडी, मतलब एमसीडी मतलब समझ रहे हैं ना, ये म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन ऑफ दिल्ली, ठीक है। इसको ना कई मुश्किलों का सामना कर, करना पड़ रहा था, जैसे कि सफाई कर्मचारी के वेतन का भुगतान कौन करेगा, ठीक है। तीन नागरिक निकायों के बीच संपत्ति का असमान वितरण हो रहा था, अक्षम प्रबंधन हो रहा था और नुकसान बढ़ रहा था। मतलब तीन हो, तीनों होने की वजह से आपस में कॉन्फ्लिक्ट ज़्यादा हो रही थी। एक को बोला जाता है ना कि बहुत सारे अगर आप हाथों में पावर सौंप देते हैं तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एक दूसरे पर डालने की कोशिश की जाती है। तो मैनेजमेंट सही से नहीं हो पा रहा था कि वेतन भत्ते कौन किसको देगा। अगर कोई ऐसा एरिया है जो दोनों के एरिया में आता है, कुछ ऐसा काम हो रहा है जो दोनों में हो रहा है, तो फिर उन लोगों को वेतन कौन देगा। उसके अलावा जैसे आप देख सकते हैं जो एरिया में प्रॉपर्टी होती नगर निगम की, उसका वितरण सही तरीके से नहीं हो रहा था, किसको क्या मिलना चाहिए, ठीक है। तो मैनेजमेंट रेगुलेशन नहीं हो रहा था, वेतन वगैरह सही से कर्मचारियों को नहीं दिए जा रहे थे, अस्पष्टता थी इसमें, और इस वजह से काफ़ी नुकसान हो रहा था। So it was becoming very very chaotic, और इस वजह से ये निर्णय लिया गया है कि 2012 में जो तीन हिस्से कर दिए गए थे नगर निगम के, उसे मर्ज कर दिया गया। ये बिल लोकसभा में पारित हो गया, ठीक है। भारत में अगर ये चीज़ देखें तो ये आपके डायनेमिक्स से रिलेटेड है, जो आपको जानना है कि ये विधेयक आया था, इस तरह से ये तीन हिस्सों को मर्ज कर दिया गया। फाइन, अब कुछ चीज़ें देख लेते हैं। भारत में नगर निगम 10 लाख से अधिक, नगर निगम के बारे में बात हो रही है तो थोड़ा सा नगर निगम का हम पहलू देख लेते हैं पॉलिटिक्स से रिलेटेड। भारत में नगर निगम 10 लाख से अधिक लोगों की आबादी वाले किसी भी महानगर या शहर के विकास के लिए जिम्मेदार एक शहरी स्थानीय निकाय है। तो आपने Urban bodies, urban local bodies पढ़ा ही होगा संविधान में, ठीक है। एक होता है आपका ग्रामीण निकाय जो कि होता है पंचायती राज, दूसरा होता है आपका नगरीय निकाय जो कि होता है आपके नगर निगम, नगर पालिका। तो नगर निगम के हिसाब से ऐसा है कि अगर कहीं की पॉपुलेशन किसी टाउन की अबव टेन लाख है तो उस शहर को या महानगर को हम नगर निगम कहते हैं, ठीक है। तो ये एक अर्बन लोकल बॉडी होती है और इसके कई नाम होते हैं। कहीं पर इसे महानगर पालिका बोलते हैं, कहीं नगर पालिका बोलते हैं, नगर निगम, सिटी कॉरपोरेशन आदि। मतलब यहाँ पे सब क्लासिफिकेशन होता है हर राज्य के अधिनियमों के हिसाब से कि कितनी पॉपुलेशन में नगर निगम बोलेंगे, नगर पालिका बोलेंगे, नगर पंचायत बोलेंगे। उसकी डिटेल आप नगर आ, मतलब जो म्यूनिसिपैलिटी पढ़ते हैं हम, उसमें जब सब कैटेगरी पढ़ते हैं हम, तब हम पढ़ेंगे कि नगर निगम के लिए कितनी वर्तमान में पॉपुलेशन है, नगर पालिका के लिए कितनी, नगर पंचायत के लिए कितनी। और ये जो क्राइटेरिया फाइनली डिसाइड होता है ना, वो राज्य स्तर पर होता है, क्योंकि हर राज्य की पॉपुलेशन और उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो अलग अलग है। तो जैसे छत्तीसगढ़ की बात करेंगे तो भाई छत्तीसगढ़ में जो पॉपुलेशन है उसके हिसाब से यहाँ पे नगर निगम, नगर पालिका और नगर पंचायत कितनी कितनी पॉपुलेशन में बनेगी वो अलग होगा। वैसे ऐसा है कि दस लाख से ऊपर जो होते हैं अक्सर वो महानगर में कहलाते हैं, इसलिए इसको बोला गया। तो कहीं पे महानगर बोल देते, कहीं नगर पालिका, कहीं नगर निगम, पर एक्चुअली वो महानगर पालिका में ही आते हैं, ठीक है। अगर हम नगर निगम पर ही स्टिक रहें तो भाई भारत में पहला नगर निगम 1688 में मद्रास में स्थापित हुआ था, ठीक है। पहला अगर आप देखेंगे म्युनिसिपल कॉरपोरेशन तो अंग्रेजी शासन के दौरान, ठीक 1688 में, मतलब कुछ एरियाज में जब अंग्रेज़ों का थोड़ा बहुत प्रभुत्व आ गया था, ठीक है, लेकिन उस वक्त भारत में एक बिखरा हुआ राज्य था, कहीं पर मराठे थे, पेशवाई राज्य था, कहीं पर मुगल थे, कहीं पर अंग्रेज़ थे। उस दौरान मद्रास में पहली बार एक नगर निगम स्थापित हुआ। और अगर हम संवैधानिक पहलू के हिसाब से देखें तो ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के जरिए नगरीय निकायों का अस्तित्व संवैधानिक रूप से कंपलसरी कर दिया गया। और हम सभी जानते हैं कि उसके तहत संविधान में बदलाव क्या किए गए। एक नया भाग जोड़ा गया पार्ट नाइन ए, जो कि नगर पालिकाओं से के प्रशासन से संबंधित था, तो पार्ट नाइन ए जोड़ा गया, अर्बन लोकल बॉडीज या म्युनिसिपैलिटी, ठीक है, हम पार्ट नाइन ए पढ़ते हैं। और उसके बाद इस पार्ट में आर्टिकल 243 पी से तो आर्टिकल 243 जेड जी तक के आर्टिकल्स जोड़े गए, ठीक है। तो ऐसा है कि सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट में पार्ट नाइन में पंचायत आ गया, फिर सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट से पार्ट नाइन ए में म्युनिसिपैलिटी या नगरीय निकाय आ गए और ये नाइन ए वाला जो पार्ट है उसमें यहाँ से यहाँ तक के आर्टिकल है 243 पी से 243 जेड जी तक, ठीक है। और साथ ही साथ इसी संशोधन के जरिए ट्वेल्थ शेड्यूल भी जोड़ा गया, यानी कि बारहवीं अनुसूची भी जोड़ी गई। और हम सभी जानते हैं कि इसके तहत 18 प्रकार के पॉइंट्स रखे गए हैं, नहीं 18 शक्तियां दी गई हैं नगरीय निकायों को, ठीक है। तो याद रखिए कि सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट 1992 में हुआ था, ठीक। पार्ट नाइन ए जोड़ा गया, 243 पी से 243 जेड जी तक आर्टिकल्स, ट्वेल्थ शेड्यूल जोड़ा गया और उसमें 18 विषय वस्तु या 18 सब्जेक्ट मैटर्स रखे गए। This was a bit of background of what is Nagar Nigam municipality क्या है। तो कोई भी चीज़ करंट में हाईलाइट होती है ना तो उसका कभी-कभी बेसिक से उठाकर पूछ देता है। हम ये पूरी सीरीज इसलिए चला रहे हैं। तो कुछ भी आपने देखा भाई नगर निगम से रिलेटेड कुछ हुआ तो चलो देख लेते हैं नगर निगम ऑन एंड ऑल क्या होता है। वैसे भी प्रीलिम्स के लिए आप नगर निगम अधिनियम डिटेल में पढ़ते हैं छत्तीसगढ़ लेवल पर, जनरली सेंट्रल लेवल पर आप पढ़ते नहीं cgpsc के लिए, छत्तीसगढ़ लेवल पर पढ़ते हैं, पर फिर भी संविधान का एक पहलू है तिहत्तरवां चौहत्तरवां संशोधन, तो आपको ये पता होना चाहिए। क्लियर है? सो पहला जो हिस्सा है वो न्यूज़ का है, सेकंड जो हिस्सा है इसका स्टैटिक पार्ट है। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। फाइन, चलिए ठीक है, मूव ऑन करते हैं हम अपनी अगली न्यूज़ पर। अब ऐसा है कि एक अगली जो न्यूज़ है वो ये कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने सर्वोच्च न्यायालय को ये सूचना दी है कि अब राज्य जो है अपने हिसाब से किसी भी वर्ग को अल्पसंख्यक घोषित कर सकते हैं। देखो, माइनॉरिटी का डिक्लेरेशन अगर आप देखेंगे तो माइनॉरिटी की परिभाषा या डेफिनेशन कहीं पर भी कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है। प्रेजेंट स्थिति के हिसाब से देखेंगे तो सिर्फ मुस्लिम, ईसाई, सिख, बौद्ध, पारसी और जैनी, ये छह ही माइनॉरिटीज में काउंट होते हैं और इन्हीं को आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30 के तहत कुछ विशेष प्रावधान फंडामेंटल राइट्स में यानी मौलिक अधिकारों में दिए गए हैं। अगर आपने मौलिक अधिकार पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि जितने छह अल्पसंख्यक वर्ग हैं भारत के, उन छह अल्पसंख्यक वर्गों के लिए आर्टिकल 29 में लिखा गया है कि उनकी भाषा, लिपि, संस्कृति को प्रोटेक्ट किया जाएगा, उनकी कल्चर को प्रोटेक्ट किया जाएगा। और आर्टिकल 30 में लिखा गया है कि वो अपनी भाषा, लिपि, संस्कृति, धर्म को बढ़ाने के लिए, उसे प्रोत्साहित करने के लिए अगर कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट भी स्थापित करना चाहते हैं, कोई शैक्षणिक संस्था में स्थापित करना चाहते हैं तो भी वो कर सकते हैं। तो उनतीस में संरक्षण की बात की गई है उनके हितों की, तो तीस में उन्हें कहा गया है कि वो कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट भी स्थापित कर सकते हैं। तो ये जो अल्पसंख्यकों के लिए ऐसा किया जा सकता है, उनतीस तीस में लिखा है, तो अल्पसंख्यकों अल्पसंख्यक वर्ड का इस्तेमाल तो कई जगह पे हुआ है, पर अल्पसंख्यकों को परिभाषित नहीं किया गया।
कि इसकी परिभाषा क्या होगी, कि संख्या में कितने कम होने से अल्पसंख्यक कहलाएंगे, क्षेत्र में जो आबादी का वितरण है उसमें से कितने प्रतिशत होने से अल्पसंख्यक कहलाएंगे, ऐसा कोई भी डेफिनेशन नहीं है। तो इसी चीज़ को बेसिक लेते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट बोल रही है कि भाई कई ऐसे भी राज्य हैं इंडिया में जहाँ हिंदू जो हैं वो अल्पसंख्यक हैं, मतलब संख्या में बाकी की जो दूसरे धर्म जातियां हैं उनसे कम संख्या में है, तो उन्हें भी घोषित करने की अनुमति दी जाए राज्यों को, ठीक है, ताकि स्टेट्स जहाँ पर भी हिंदू पॉपुलेशन कम है उन्हें दी जाए। और ऐसे ही बाकी की दूसरी जो जातियां हैं और धर्म है, अगर किसी राज्य में उनकी संख्या बहुत कम है तो उनको फिर कोई ऐसे बेनिफिट नहीं मिल पाता है, तो उनको भी अल्पसंख्यकों की कैटेगरी के अंदर डालने की इजाज़त उन्हीं राज्यों को दी जाए, ठीक है। तो इससे ये होगा कि इंडिया में माइनॉरिटीज़ के लिए जितनी फैसिलिटीज़ रखी गई हैं कॉन्स्टिट्यूशनल एंड एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल, वो उन सभी समुदायों को मिलेगी जो जहाँ रह रहे हैं वहाँ पे संख्या में कम है, ठीक है। तो ये इसका बैकग्राउंड था, ठीक है। आर्टिकल 20 और 30 याद रखिएगा कि अल्पसंख्यकों के लिए क्या-क्या बातें कही गई। अब इसको एक बार हम रीड कर लेते हैं। अल्पसंख्यक शब्द संविधान के कुछ अनुच्छेदों में दिखाई तो देता है, लेकिन कहीं परिभाषित नहीं किया गया, बताया मैंने आपको। और वर्तमान में ये छह अल्पसंख्यक वर्ग हैं जिनको संवैधानिक सुरक्षा अल्पसंख्यकों के रूप में दी गई है। याचिका में ये कहा गया है कि भारत के छह राज्य और तीन केंद्र शासित प्रदेश, छह राज्य और तीन केंद्र शासित प्रदेशों में हिंदू जो हैं वो अल्पसंख्यक हैं, लेकिन वो कथित तौर पर अल्पसंख्यकों की बनाई गई योजनाओं का लाभ नहीं उठा पाते, क्योंकि हिंदुओं के लिए अल्पसंख्यकों से रिलेटेड कोई भी प्रावधान नहीं है। उन्हें majority consider all India level पर किया जाता है, पर स्टेट वाइज कई जगह पर वो अल्पसंख्यक है, इसलिए स्टेट को ये पावर होना चाहिए कि वो उन्हें अल्पसंख्यक घोषित कर सके, ठीक है। और एक आंकड़े के तहत इस याचिका को सपोर्ट किया गया है, वो ये है कि सन 2011 की जनगणना के अनुसार लक्षद्वीप में ढाई परसेंट, मिजोरम में two point seven five percent, Nagaland में eight point seven five percent, Meghalaya में eleven point five three percent, Jammu Kashmir में 28 परसेंट, अरुणाचल प्रदेश में 29 परसेंट, मणिपुर में 31.39 परसेंट और पंजाब में 38.40 परसेंट हिंदू हैं। और इस तरह से वो उन उन राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में अल्पसंख्यक हैं, यानी कि माइनॉरिटीज़ हैं। तो भाई ऐसा जब आंकड़ा आता है तो फिर वहाँ पे उनकी संख्या कम है तो उन्हें भी वो बेनिफिट्स मिलने चाहिए, ठीक है। तो ये आंकड़े का सपोर्ट दिया गया, छह राज्य और तीन केंद्र शासित प्रदेशों की बात कही गई है, ठीक। अच्छा, अब इसके कुछ संवैधानिक पहलू देख लेते हैं। तो दरअसल ऐसा है कि संसद और राज्य विधानमंडल यानी पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर दोनों को अल्पसंख्यकों एवं उनके हितों के संरक्षण के लिए कॉन्करेंट लिस्ट या समवर्ती सूची में कानून बनाने की शक्तियां हैं। तो कुल मिलाकर के अल्पसंख्यकों के लिए जो भी बेनिफिट्स होते हैं, उनके लिए जो भी कानून बनते हैं, ये कॉन्करेंट लिस्ट का सब्जेक्ट है। इसलिए इस पर जब कानून बन सकता है तो वो सेंटर में भी बन सकता है और स्टेट लेजिस्लेचर में भी, केंद्र में बनता है और राज्य में भी। तो बिल्कुल ये संवैधानिक है, अगर राज्यों को कोई ताकत दे दी जाए तो कॉन्करेंट लिस्ट का हिस्सा है, मतलब स्टेट इनके ऊपर कानून बना सकते हैं। सबसे पहली बात याद रखें, समवर्ती सूची का विषय वस्तु है ये, ठीक है। अनुच्छेद 246 आर्टिकल 246 के तहत संसद को अल्पसंख्यकों के हितों को बढ़ावा देने तथा उनके संरक्षण हेतु कानून बनाने के लिए अधिकार दिया गया है। तो यहाँ पर आर्टिकल वो बताया गया है जिसके जरिए संसद इनको बेनिफिट पहुंचाने के लिए कानून बना सकती है। तो डू रिमेम्बर कि अल्पसंख्यकों के जो हितों की अभिवृद्धि है, जो उनका वेलफेयर है, उसके लिए योजनाएं बनाना, ये कॉन्करेंट लिस्ट का सब्जेक्ट है। दूसरा ये ध्यान रखें कि संसद 246 के तहत ऐसा कर सकती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, संसद के पास विधायी तथा केंद्र सरकार के पास राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम उन्नीस सौ बयानवे की धारा दो, धारा दो के तहत एक समुदाय को अल्पसंख्यक के रूप में अधिसूचित करने की कार्यकारी क्षमता है। तो ऐसा है कि संसद तो कर ही सकती है, आपने पढ़ा कि 246 के तहत सरकार भी कर सकती है, क्योंकि एक अधिनियम पारित संसद में हुआ है सन उन्नीस सौ बयानवे में, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम। इसके तहत ना सिर्फ लेजिस्लेटिव तरीके से बल्कि एग्जीक्यूटिव तरीके से भी, मतलब ना सिर्फ कानून बनाकर संसद बल्कि किसी एग्जीक्यूटिव एक्शन या कार्यकारी आदेशों के जरिए सरकार भी किसी समुदाय को अल्पसंख्यक घोषित कर सकती है। और इसी के तहत ये बातें की जा रही हैं कि राज्य को यह अधिकार होना चाहिए कि अगर वहाँ पे जनसंख्या किसी समुदाय की कम है तो वो अल्पसंख्यक घोषित कर सके। क्लियर है? सो दैट इज इट. ये चीज़ थी इस न्यूज़ में। आपको पहले करंट में ये न्यूज़ बता देखनी है, क्योंकि इसमें जो सबसे स्ट्राइकिंग चीज़ है कि इंडिया का जो मेजॉरिटी सेक्शन है उसे भी कुछ राज्यों में माइनॉरिटी स्टेटस है, ये आपको देखने को मिलता है। और इसी चीज़ को नोटिफाई करते हुए गवर्नमेंट बोल रही है कि भाई उन उन स्टेट में उनको माइनॉरिटी का दर्जा मिलना चाहिए। आप संसद के ज़रिए भी दिला सकते हो, आप विधायिकाओं के कानूनों के ज़रिए भी दिला सकते हो, और आप राज्य सरकारों को भी बोल सकते हो, सरकारों को भी बोल सकते हो, क्योंकि एक अधिनियम भी इसकी इजाज़त देता है कि सरकारें भी कार्यपालिका के आदेश के ज़रिए किसी पर्टिकुलर समूह को अल्पसंख्यक घोषित कर सकती है।
ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गई होगी ये बात। और ध्यान रखें, वर्तमान में सभी तरीकों के आदेश और कानून के तहत ये छह अल्पसंख्यक वर्ग हैं और इनको जो भी संवैधानिक बेनिफिट्स मिलते हैं आर्टिकल 29 और 30 के जरिए मौलिक अधिकारों में मिलते हैं। ठीक, फाइन। तो इस पर आप एक नज़र ज़रूर डाल लेंगे, इसके पॉइंट्स हाईलाइटेड हैं। अभी अभी संसद के सत्र में ये बातें, इस पर भी चर्चाएँ हुई हैं, तो इसे भी ध्यान में रखें। क्लियर? तो आई होप आपको समझ में आया। Let us quickly move on to the next news now. ठीक, अगेन एक और बात जो इस बार हुई संसद में, एक विधेयक पारित हुआ, वो एक पर्टिकुलर नई जाति को अनुसूचित जनजाति की कैटेगरी में शामिल करने से रिलेटेड है। ठीक, और वो कौन सी है? त्रिपुरा के डारलोंग समुदाय को अनुसूचित जनजाति यानी ट्राइब, अनुसूचित जाति नहीं, अनुसूचित जनजाति शेड्यूल्ड ट्राइब में शामिल करने के लिए एक विधेयक पारित हुआ। हाल ही में लोकसभा ने संविधान आदेश संशोधन 2022 पारित किया। उस बिल का नाम ये था जो पारित किया गया। विधेयक में डारलोंग समुदाय को कुकी आदिवासी समुदाय की उप जनजाति के रूप में अनुसूचित जनजातियों की सूची में शामिल करने की मांग की गई। तो त्रिपुरा में एक कुकी जनजाति है, कुकी आदिवासी एक बड़ा ग्रुप है, जैसे गोंड एक ग्रुप होता है, उसके अंदर बहुत सारी उपजातियां होती हैं, वैसे ही वहां पर कुकी आदिवासी नाम का एक बड़ा ट्राइबल ग्रुप है, उसकी उपजाति के रूप में वहां पर एक डारलोंग नाम की उपजाति है, तो उसे फिर एक ट्राइबल स्टेटस देने के लिए ये बिल पारित हुआ है। ठीक है, डारलोंग त्रिपुरा का एक आदिवासी समुदाय है जिसकी आबादी करीब ग्यारह हजार है। This is something about the population of the community जिसके लिए बिल पारित हुआ है। ग्यारह हजार की आबादी वाला ये समुदाय है। संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश 1925 में 1950 में संशोधन करके इस विधेयक को पारित किया गया। तो ऐसा था कि पहले ये एक आदेश था जिसके तहत एक लिस्टिंग की गई थी जनजातियों की, जिसमें ये जनजाति शामिल नहीं थी। फिर इस पर्टिकुलर आदेश को ही बदल करके इससे शामिल किया गया। ठीक है, ये आपके लिए वो न्यूज़ है जो करंट के लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे कुछ बातें आप इसके बेसिक स्टैटिक पॉलिटी के पार्ट से देखिए। ठीक, आपको जानना हो जानना चाहिए कि राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग पिछले चार वर्षों से निष्क्रिय है। लास्ट current affairs के सेशन में मैंने ये डील भी किया था, नेशनल कमीशन फॉर एसटी, और उसके ऊपर पूरा मैंने एक विवरण दिया था कि नेशनल कमीशन फॉर एसटी है क्या। ठीक है, इसकी निष्क्रियता पहले ही हाईलाइटेड है काफ़ी कि ये कुछ भी नए काम नहीं कर रही, कौन से नए एसटी शेड्यूल ट्राइब्स को शामिल करना चाहिए, कौन से वर्तमान की शेड्यूल ट्राइब की कैसी स्थिति है, ये कार्य नहीं कर रही है। ठीक है, तो इसको हाईलाइट करते हुए भी बताया गया कि भाई ये कार्य नहीं कर रही है तो उनको बहुत पहले शामिल हो जाना चाहिए था इनकी सिफारिश से, पर ऐसा हुआ नहीं। तो इसकी इनएक्टिवनेस भी इस वजह से कटघरे में खड़ी हुई है। फिर जब बताया गया कि भाई ये काफ़ी पहले से शामिल हो जानी चाहिए थी, पर इसने रिकमेंड नहीं किया अभी तक के, इस वजह से ये और कटघरे में ये वाला नेशनल कमीशन फॉर एसटी भी खड़ा हो गया। तो नेशनल कमीशन फॉर एसटी के ऊपर मैंने लास्ट न्यूज़ में काफ़ी चीज़ें डिटेल में कवर की थी, आप उसे देखें। तो यही वो आयोग है एक्चुअली जिसे सिफारिश करनी चाहिए कि कौन सी नई जनजाति को शामिल करना है, कौन सी जनजाति को स्टेटस हटाना है, कौन सी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना है। पर ये काफ़ी चारों साल, पिछले चार साल से काफ़ी इनएक्टिव स्टेटस में दिख रही है। ठीक है, अब कुछ बातें देख लेते हैं। तो भाई आर्टिकल 342 आप सभी जानते होंगे ये शेड्यूल ट्राइब से रिलेटेड है। तो आर्टिकल 342 का जो क्लॉज वन है वो ये कहता है कि राष्ट्रपति किसी भी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के संबंध में राज्यपाल के परामर्श से, इन्हें राष्ट्रपति किसी भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी के संबंध में वहाँ के गवर्नर से एडवाइस लेके, प्रेसिडेंट किसी भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी से रिलेटेड वहाँ के गवर्नर से एडवाइस लेके एक सार्वजनिक अधिसूचना द्वारा उस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के संबंध में जनजातियों या जनजातीय समुदायों को, समूहों को अनुसूचित जनजाति के रूप में निर्दिष्ट कर सकता है। तो ये प्रेसिडेंशियल पावर है कि वो किसी भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी में वहाँ के गवर्नर से कंसल्ट करके, वहाँ के गवर्नर के परामर्श से वहाँ पे कोई एक जनजातीय जनजातीय समूह को शेड्यूल्ड ट्राइब के लिए रिकमेंड कर सकता है। This is the constitutional support for this. ठीक है, अब तक के अगर हम देखें इस हिसाब से तो लगभग 705 से अधिक जनजातियाँ ऐसी हैं जिन्हें एनलिस्ट किया गया है, यानी कि अधिसूचित किया गया है। और ये जो 705 जनजातियाँ शेड्यूल्ड ट्राइब में शामिल की गई हैं उनमें सबसे ज्यादा ओडिशा में पाई जाती हैं। तो ओडिशा की ही सबसे ज्यादा जनजातियाँ हैं जो इस लिस्ट में शामिल की गई हैं। ठीक है, ठीक। और एक लास्ट बात आपको जो जाननी है कि अनुसूचित जनजाति में शामिल करने से रिलेटेड बात हो रही है, तो ध्यान रहे कि जो शेड्यूल फाइव है और शेड्यूल सिक्स है ये इससे थोड़ा बहुत रिलेटेड है। अनुसूची पाँच में भारत में ऐसे जितने जनजातीय क्षेत्र हैं, ठीक, उनसे रिलेटेड कुछ प्रावधान है। और अनुसूची छः में असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, इन चार जनजातीय क्षेत्रों से संबंधित कुछ प्रावधान है। असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। बात त्रिपुरा की हो रही है तो इसलिए अनुसूची छः के तहत इसके संदर्भ में आपको ध्यान रखना है। ठीक है कि अनुसूची छः में त्रिपुरा आता है, तो अनुसूची छः के तहत अगर कोई जनजाति को इसमें शामिल किया जा रहा है, कोई या कोई क्षेत्र जनजाति क्षेत्र में शामिल किया जा रहा है तो अनुसूची छः के तहत किया जाएगा।
ठीक है, तो अनुसूची पाँच और छः याद रखें, आर्टिकल 342 वन याद रखें, और याद रखें कि अनुसूचित जनजाति आयोग जो है वो इसके लिए रिकमेंडेशन देता है, इस पर पूरा साल भर काम करता है कि अनुसूचित जनजातियों की पोजीशन कैसी है, किसे शामिल करना चाहिए, किसे हटाना चाहिए। क्लियर है? So this was the static background for the news which you just saw. ये विधेयक पारित हुआ है, इसका कॉन्स्टिट्यूशनल लिंक ये है। क्लियर? ठीक है, चलिए मूव ऑन करते हैं हम अगली न्यूज़ पर। अब यहाँ पे बड़ी सिंपल सिंपल सी न्यूज़ है, ज़्यादा आपको दिमाग नहीं लगाने हैं, पॉलिटी का बहुत ज़्यादा स्टैटिक पार्ट नहीं है, सिंपल सी बात है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के एक नए हेड नियुक्त हुए, उन्हीं के बारे में न्यूज़ है, ज़्यादा स्टैटिक पार्ट नहीं है, अब बस बस डायनेमिक पार्ट देख लीजिए। आईएलओ जो है उसके नए महानिदेशक के रूप में गिलबर्ट एफ होंगबो की नियुक्ति की गई है। पहले न्यूज़ पढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के ग्यारहवें महानिदेशक के रूप में इन्हें चुना गया, इन्हें इन्हें इलेवेंथ हेड के रूप में चुना गया है। वो टोगो के पूर्व प्रधानमंत्री रहे गए रहे हुए हैं और 2022 में उन्होंने पदभार ग्रहण, मतलब 2022 के अक्टूबर में वो पदभार ग्रहण करेंगे इसके महानिदेशक। तो आप देख सकते हैं ये एक अफ्रीकी व्यक्ति हैं जो कि टोगो के एक्स प्राइम मिनिस्टर थे और अब ये चुन लिए गए हैं। अक्टूबर 2022 में ये आईएलओ के प्रमुख के रूप में पदभार ग्रहण करेंगे। वो इस पद पर चुने जाने वाले पहले अफ्रीकी हैं। तो ये अफ्रीकी है तो आप समझ में आ रहे हैं क्योंकि टोगो से आप तस्वीर भी देख सकते हैं और ध्यान में रखें कि is the first ILO chief जो कि अफ्रीकी मूल से है। ठीक है, 2017 से वह कृषि विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय कोष के अध्यक्ष के रूप में कार्यरत थे। मतलब आपने इनका नाम पढ़ा तो नाम के साथ दो चीजें याद रखें कि वो टोगो के पूर्व प्रधानमंत्री थे और उसके बाद 2017 से वो आईफैड के अध्यक्ष भी रहे हैं। This is something about the person in news, something about the person in news. ठीक है, अब बात आती है, ये नियुक्त है तो अच्छी बात है, अफ्रीका के पहले व्यक्ति जो नियुक्त थे, ठीक है, इनका बैकग्राउंड आपने देख लिया, ये बात करंट की। अब आती है बात स्टैटिक की, आईएलओ है क्या? यहाँ से आईएलओ जो है वो न्यूज़ में आता है, तो ये जो पेपर सेवन होता है आपका पीएससी का, उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें, इकोनॉमी में जो पॉलिटिकल ग्रुप या यूएन की जो एजेंसीज हैं उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें, ये इवन पॉलिटी में भी इस चीज़ को पढ़ा जाता है। तो आईएलओ के बारे में एक दो बातें पढ़ लेते हैं हम। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ये है अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संगठन, हिंदी में हम इसे कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संगठन। ये एक संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन की एजेंसी है।
अगर आपने यूएन पढ़ा होगा तो उसकी बहुत सारी एजेंसीज है दुनिया में, जिनमें से एक है आईएलओ, उसका एक विंग है यूएन का, ठीक है। तो आईएलओ जो है अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संगठन, यूनाइटेड नेशन की एक एजेंसी है जो अंतर्राष्ट्रीय श्रम मानकों को, श्रम मानकों को स्थापित करके सामाजिक और आर्थिक न्याय को आगे बढ़ाती है। कुल मिलाकर के इसका मेन काम है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मजदूरों की हितों की रक्षा करना, जो श्रमिक वर्ग है उनके हितों की रक्षा, रक्षा करना, ये मेन काम है इनका, ठीक है। लेबर्स जो होते हैं दुनिया में, हर तरह के जो लेबर्स होते हैं, एग्रीकल्चरल लेबर्स, इंडस्ट्रियल लेबर्स जो भी होते हैं, उनके हितों की रक्षा करना, इस, यही मेन काम है आईएलओ का। फाइन, अब इसके बारे में देखते हैं। इसकी स्थापना अगर आप देखें तो सन 1919 में हुई थी, ठीक है। और ये यूनाइटेड नेशन की पहली और सबसे पुरानी विशेष एजेंसी है। This is the first and the oldest special agency of United Nation. Member nation अगर हम देखें तो आईएलओ के मेंबर नेशन है 187। डू रिमेंबर, कब स्थापित हुआ था? 1919 में। यूएन की सबसे पुरानी स्पेशल एजेंसी है और इसके सदस्य देश हैं एक सौ सत्तासी। फिर अगली बात जो आपको ध्यान में रखनी है वो है इसका हेडक्वार्टर। तो इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड। जेनेवा स्विट्जरलैंड इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। और दुनिया भर में करीब 40 इसके रीजनल ऑफिसेज भी हैं। रीजनल ऑफिसेज याद रखें ना रखें, हेडक्वार्टर जरूर याद रखें आईएलओ का जेनेवा स्विट्जरलैंड, ठीक है। So that is it, current का डायनेमिक पार्ट और ये हो गया स्टैटिक पार्ट, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगली न्यूज पे। In the last news for today's session is something related to culture. ये कोर पॉलिटी से रिलेटेड नहीं है, बट देन टू इसे हमने इसके अंडर कवर किया है। आप जानते ही हैं कि आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, 75 वर्ष हो चुके हैं हमारे आज़ादी को, और इस वजह से पूरे देश में अलग-अलग कार्यक्रमों के जरिए आज़ादी के इस अमृत महोत्सव को मनाया जा रहा है और इसके तहत बहुत सारे फेस्टिवल्स ऑर्गेनाइज किए जा रहे हैं। तो इसी के तहत एक रेड फोर्ट में फेस्टिवल ऑर्गेनाइज किया गया जिसे कहा गया रेड फोर्ट फेस्टिवल, लाल किला कार्यक्रम या रेड फोर्ट फेस्टिवल। आप यहाँ पे तस्वीर देख सकते हैं और इस फेस्टिवल का जो नाम दिया गया वो है भारत भाग्य विधाता, ठीक है, भारत भाग्य विधाता। तो ये पूरी तरह से करंट से रिलेटेड न्यूज़ है, इसका कोई आपका स्टैटिक पार्ट है नहीं। तो भाई दिल्ली में शुरू हुआ भारत का भारत भाग्य विधाता कार्यक्रम। ये एक 10 डे कल्चरल प्रोग्राम है जो कि संस्कृति मंत्रालय के सहयोग से किया जा रहा है। So it is a 10 day colourful cultural extravaganza. Fine, it is a 10 day colourful cultural extravaganza जो आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत वहां पे मनाया जा रहा है। ये कार्यक्रम आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में आयोजित किया जा रहा है। इस आयोजन को लाल किले के स्मारक मित्र मतलब कौन कौन मिलकर कर रहा है? स्मारक मित्र केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय और डालमिया भारत लिमिटेड ने आयोजित किया है, ये सबने मिलकर आयोजित किया है। इसमें मेन जो एक नाम आपको याद रखना है, cultural department, cultural ministry, ministry of culture. इस कार्यक्रम में विभिन्न विषयगत सांस्कृतिक कार्यक्रम होंगे जो देश के इतिहास और विरासत, कला, व्यंजन, संस्कृति आदि में विविधता का प्रदर्शन करेंगे। तो इंडिया में जो कल्चरल डाइवर्सिटी है, जो सांस्कृतिक विविधताएं हैं, उसको वहां पे ब्यूटीफुल तरीके से, ठीक है, आर्टिस्टिक तरीके से प्रस्तुत किया जाएगा। ठीक, ये कार्यक्रम अभूतपूर्व तरीके से देश की परंपराओं और संस्कृति को भी उजागर करेगा। इस आयोजन का उद्देश्य दुनिया को भारत केंद्रित मूल्यों से परिचित कराना है जो विश्व स्तर पर प्रासंगिक हो। तो actually we want to display on a global platform कि हमारी कल्चरल हेरिटेज क्या है, हमारी कल्चरल डाइवर्सिटी की जो रिचनेस है उसको दुनिया को दिखाने के लिए ये फेस्टिवल आयोजित किया जा रहा है आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत। ठीक है, so that is it, that is it with the important current affairs related to polity in this week. ठीक है, आप जो वर्तमान में सेशन चल रहा है लोकसभा का उस पर भी नजर बनाए रखें, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट विधेयक आते हैं, कौन से पारित होते हैं, कौन से स्टैटिक के पार्ट आपकी पॉलिटी के उसकी वजह से हाईलाइट होते हैं, उन पर आप नजर बनाए रखें। और आगे भी जब भी कोई सत्र चलता है लोकसभा का तो उस पर भी आप जो, जो भी विधेयक प्रस्तुत होते हैं, जिन भी चीज़ों पर चर्चा होती है उसे ध्यान रखें, क्योंकि वो सीधे-सीधे पॉलिटी से लिंक्ड होता है। ठीक है, तो आज के इस current affairs के सेशन में इतना ही। Thank you so much.